पहुँ शांती आज राज्यों की शक्ति जिसे कहा जाता है निर्णे करने की शक्ति उसके विशे में हम विजारवी मर्ष करने जा रहे हैं जीवान में पर देख शाण हमें कोई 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 निर्णे लेटा पड़ता ना है हमारे निर्णे की सफलता और असफलता ना केदर भाला करती है हमारा एक निर्णे हमें फर्ष से अर्ष तक हों जाने की शमता रखता है हर समस्या में सबी निर्णे लेकर सफलता पड़ना संबब नहीं होता जिस तथा से एक तराजु में अगर कुछ भी रखो तो उसका सभी निर्णे तब ही मिलता है जब उसका बीच का पाड़ा एक दम स्थिर होता है ऐसे कि जब मन का काटा स्थिर होता है तब यगिनी कैसी भी परिश्थ सिद्धी में सही निर्णे ले सकता है समस्या के वग अगर ना भारी प्री हल्चब में आ जाती है तो भी हम यदात निर्णे नहीं ले सकते हैं किसी ने सही कहा है कि समस्या हर व्यक्ती के सामें आती है प्रतु किसी के लिए ये अश्थर के द्वाल खुल लेती है और किसी के लिए ये उसे पच्छार कर अदूगती की तक ले जाती है अब आस्तों में देखा जाए अब वो व्यक्ति जो सही नेने लेता है उसका आधार किया है उसके पीछे दो गुण है एक है स्थिरता और दूसरा है धैरियता जब उध्धी रूपी काटता है स्थिर होता है मन धैरिये वत होता है तब व्यक्टी सही नेड़ने ले सकता है काम्यापी उसी के जलना चुम्ती है जो उच्चित समय पर सही नेड़ने ले पाती है हमें अपने मन को परमात्मा में एकादर कर बुथी रुपी कांटे को स्पूर कर जीवन ये सफलता का अन्गू करना है क्योंकि जीवन में नेड़ने के मुखे बार बार आते है गरस्त जीवन में रहते हुए हमें अनेख परकार के नेड़ने लेने पड़ते है लेकिन जब मन स्थिर था तब हर व्यक्ति अपनी हर समस्या का समाधान अपनी घर में बैठ कर कर लेता था सबी नेने एक घर में हो जाया करते थे लेकिन समय में करवट बदली और मनुष्य मन विच्छित होने लगा अनेक परिस्थितियों के कारण और हमने देखा कि आज मन की स्थिर्था की कमी के कारण इंसान के घर के नेने भी कॉल्ट और कजैरी में होने लगे है लेकिन अगर मन परमात्मा पीता में लग जाए जिसे हम राज्चियों का मेडिटिशन कहते है उससे मन में स्थिर्था आएगी स्थिर्था आणने से धैर्यता होगी और धैर्यता से हम अपने हर नेने से हैज कर सकेंगे इसलिए medication का अभ्यास करते हुए हम अपनी निर्णे शक्ती को बढ़ा सकते हैं लेकिन कई बार हम देखते हैं कि निर्णे सही नहीं होते हैं एक छोटी सी बार हमें याद आती हैं जब हम भावनाओं के वश्व कर कोई भी निर्णे करते हैं तो निर्णे सही नहीं होता है कहते एक बार एक भगत और भगवान में गहरी मित्रता हो गई और भगत ने देखा भगवान हर रोज खड़े रहते हैं एक ही मुद्रा में एक ही पोजिशन में और जो भी आता है उससे मुस्कुरातर उसको शिरुआत देते हैं तोनों ने का भगवन आप बहुत समय से जब से मैं आपको देख रहा हूँ आप ऐसे ही खड़े हैं क्यों ना ऐसे किया जाए कि एक तो दिन के लिए आप छुट्टी पे चले जाए और मैं आपके स्थान पर खड़ा हो करके आपकी ये सेवा करूँ भगवन ने उनको बहुत मना किया लेकिन भगत जिद पर आगे और कहा कि भगवन आपकी और मेरी मित्रता का क्या पाइदा तो इसलिए आज आप मुझे अपरी जगा खड़ा कर दे भगवन ने का खीक है लेकिन एक बात का ध्यानकरा कोई भी आए कोई भी जाए लेकिन आपको साक्षी हो करके अनली देखना है लेकिन कोई इंतर्थ्यार नहीं करनी है तो भगवन ने काठी कैं भगवन ने उनको अपरे इक स्थान पर खड़ा कर दिया और वो चले गए और दिन की शुरुआत हो गई अब दिन की शुरुआत हुई तो भगतों ने मंद व्यक्ति है लेकिन कहते हैं अमीरों की इच्छाएं भी तो खतम नहीं होती है तो उसको और इच्छाएं है कि है भगवान मेरा ऐसा हो जाए तरी फेक्टिया हो जाए ये हो जाए उसने भगवान के आगे हाथ जोड़ा और फूजा अर्चना की लेकिन जाते जाते हो लगे तो उनका एक पर्स जेब से निकल करके नीचे गिर गया और वो चले गए हुने देखा नहीं लेकिन थोड़े की समय के पर्स चारा एक बहुत गरीब व्यक्ति वहां आया जो भगवान के आगे प्रात्ना कर रहाता है भगवान दो जून की रोटी भी नहीं है कुछ ऐसी किरपा करो कुछ परबंद करो और जैसे ही वो जाड़ी लगा मस्तक जुकातर के नीचे देखा तो एक पर्स गिरा हुआ है उसने उस पर्स को उठाया और देखा उस पर्स में बहुत सारा पैसा है उसने भगवान का धन्यवादी किया है प्रभू आपकी अपार किरप जिसको जल्द ही अपनी याक्रा पर वापिस लोटना है वो वहाँ आते है प्रमात्मा से प्रात्पना करते है और जाने लगते है तो तब भी पुलिस को लेकर कि वो सेख पुने महां पहुँच जाता है जिसका पर्स गुम हुआ होता है लेकिन देखा यह जाता है कि वो ज बगवार उन्पी भगत महां देख रहा था लेकिन जब वो गरीव व्यक्ति परस उठाके जाने लगा तब भी वो बोलने लगा लेकिन समरीदी आगे कि भगवार में बोलने के लिए मना किया है अब जब ऐसा फोका सामने आया कि जिसने चोरी की नहीं वो पकड में आ रहा है तो उससे रुखा नहीं गया वो तुरंत बोला खेरो मैं सच बताता हूं कि परस इसने नहीं उठाया और परस को उस व्यक्ति ने उठाया जो इससे पहले आया था और वो लोगों गये और उसके भी को कड़े अब वो दिन में पूरा दिन बहुत खुशी है कि आज मैंने ए और उनको भगत मिल रहा है और वो बड़ी उक्तावस्ट भगवान को ये बता रहा है कि आज को मैंने बहुत अच्छा काम किया इस भेवसूर गयक्ती जो पुलिस में जाने वाला था जेल में जाने वाला था आज मैने उसको छुडा दिन भगवान ने का फिर तुम बोल प अमीर धनाटे पहला भगत आया था, उसके पास अखा अंगिनत संपती थी, खुट तखजाना, उसका उपर्स गिर भी गया था, तो उससे उसको कोई फर्क ने पढ़ने वाला था, दूसरा भगत जो गरीब मेरे दर पर आया था, और प्राथना की थी, वो भगत जिसके बच् कि इसकी पत्री की जीवन बच जाता, और तीसरा जब भगत मेरा आया था, जो एक नाविक था और जिसको एक यात्रा पर जड़ना था, और उसकी नाम दूबने वाली थी, और वो अगर जेल में चला जाता, तो वो मिल्क्तियों से बच जाता, भगत तूने तो सब कुछ उ जल्चल में हो, तब आप कोई भी नेने ना लें, शांत मन से विचार कर कोई भी नेने लें, इसलिए देखा जाता है, जज, अपनी जजमें, भावनाओं से परेवोकर, विवेक को फिर शांत कर फिर नेने लेता है, और जब इस रिती से नेने लिये जाते हैं, तब ही वो नेने सफल होते हैं, इसलिए आज दुनिया में लोगों सारान महातमाओं के पास जाते हैं, अपनी जीमन के कुछ नेने के लिए, और वो समझते हैं कि ये जो नेने देगे वो राई होगा, लेकिन अगर उनका मन शांत होगा, वो लोग भी क्या करते हैं, कुछ समय के लिए अपनी आँख को बंद करते हैं, मन को शांत करते हैं, और फिर हमें कोई बात बताते हैं, इसका मतलब क्या है, कि कुछ शणों के लिए वो भी अपनी गुद्धी के कांटे को परमातमा में लगा कर स्थिर करते हैं, मन को उसकी याद शांत करते हैं, तब उनका तराजुपी सभी निर्णे करता है तो ये कार्य हम सभी अपने जीवन पर स्वयम भी कर सकते हैं क्योंकि ग्रस्ट में रहते हैं तो बहुत से निर्णे हम सभी को लेने पड़ते हैं तो इस तरह हम अपने जीवन में अपनी निर्णे शक्ति को बढ़ा करके अपने इधर परिवार को सुप और शांत बना सकते हैं, आप सब्ल की निर्णे शक्ति परमात्मा की याद से अवश्य बढ़ेगी जब आप भी मैलेजिशन करते रहेंगे, ओम शांति, ओम शांति